नमस्कार, वंदे भारत भारत तक देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ सांची त्यागी। G20 की अध्यक्षता भारत के पास है। भारत इस बैठक की मेजबानी कर रहा है और हर राज्य में अलग-अलग शहरों में इसे लेकर बैठकों का दौर लगातार जारी है। लेकिन इन सब के बीच में चर्चा भारत के Action Plan की है। G20 बैठक से पहले भारत ने अपने विजन को क्लियर किया। G20 बैठक में भारत किन-किन मुद्दों को उठाएगा, उसकी प्राथमिकता किसकी तरफ है और पूरी दुनिया का ध्यान किस तरफ रहना चाहिए, ये भारत ने निर्धारित किया। बड़ी बात यह कि इस बात से, इस Action Plan से हर कोई सहमत था। प्रत्येक देश ने इस Action Plan पर अपनी सहमति जताई। केवल दो देश ऐसे थे जिन्होंने इस Action Plan से दूरी बनाकर रखी। शुरुआत से ही, जिस दौर से इस Action Plan को लाया गया, तब से ही रूस और चीन वो दो देश हैं जो इस Action Plan के खिलाफ थे। कारण क्या है? कारण जाहिर है, यूक्रेन युद्ध है। Action Plan में यूक्रेन और रूस के बीच के युद्ध का जिक्र हुआ और उस पैराग्राफ से रूस को आपत्ति थी। रूस के समर्थन में चीन भी आया, लिहाजा चीन ने भी इसे लेकर इससे दूरी बना ली। लेकिन G20 बैठक में इस Action Plan को पुरजोर तरीके से भारत उठा रहा है। ग्लोबल साउथ, जिसकी भारत अब बहुत प्रमुखता से चर्चा करता है, कई मंचों पर इसका जिक्र भी करता है कि किस तरीके से ग्लोबल साउथ पर पूरी दुनिया का ध्यान होना चाहिए। जिस तरीके से आर्थिक स्थिति पे बदलाव हुआ, कोविड महामारी हो या फिर उसके बाद बदलती आर्थिक स्थिति, सबसे ज्यादा प्रभावित ग्लोबल साउथ हुआ है और ग्लोबल साउथ की आवाज इस समय भारत बन रहा है। इसी का जिक्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण में किया है। इसी का जिक्र विदेश मंत्री डॉक्टर Jaishankar और बाकी अन्य मंत्री करते आए हैं और इससे सहमति बाकी तमाम देश कर रहे हैं। G20 के सभी देश भारत के विचारों से खुश नजर आ रहे हैं और वो भारत का साथ देने के लिए तैयार हैं। विदेश मंत्री डॉक्टर Jaishankar ने अपने एक बयान में कहा, दो बहुत महत्वपूर्ण परिणामों को सर्वसम्मत समर्थन मिला है। ये सभी विकास के लिए केंद्रीय और स्पष्ट रूप से हमारे राष्ट्रपति पद की अब तक की सबसे बड़ी उपलब्धि है। जब ग्लोबल साउथ के देश इस दस्तावेज को पढ़ेंगे तो वो कहेंगे कि भारत ने हमें सुना है। डॉक्टर Jaishankar जिन प्रस्तावों का जिक्र कर रहे हैं उसमें ग्लोबल साउथ की आवाज बनने का जिक्र था। ग्लोबल साउथ को किस तरीके से बढ़ावा मिलना चाहिए, इस बात का इसमें जिक्र किया गया। और आज की तारीख में जब हम भारत को इन देशों का नेतृत्व करते हुए देखते हैं तो ये भी पाते हैं कि ग्रुप ऑफ 20 में यानी G20 में हर एक देश भारत का साथ दे रहा था, भारत का समर्थन कर रहा था। इतिहास में ये पहली बार था जब G20 की किसी बैठक में किसी विषय को लेकर सभी देश सर्वसम्मति से एक साथ एक मत होकर एक पक्ष की बात कर रहे थे।
सिर्फ यूक्रेन का जिक्र हुआ और रूस और चीन ने इसे लेकर दूरी बना ली। लेकिन इन सब के बीच में कुछ जरूरी बातें हैं जिस पर आज पूरी दुनिया का ध्यान होना चाहिए और जिस पर विदेश मंत्री डॉक्टर Jaishankar ने भी सबका ध्यान खींचा। बैठक में बोलते हुए Jaishankar ने कहा था कि आपूर्ति श्रृंखला में व्यवधान, लंबे समय तक ऋण संकट और ऊर्जा, खाद्य और उर्वरक सुरक्षा पर दबाव के बीच वैश्विक आर्थिक सुधार की संभावनाएं कम हो रही हैं। उन्होंने इन समस्याओं से निपटने के लिए एकजुट होकर वैश्विक दृष्टिकोण का आह्वान किया। डॉक्टर Jaishankar ने अपने बयान में कहा कि पूरी दुनिया को अब एक साथ आना होगा। G20 को एक बहुत स्ट्रांग मैसेज देने की जरूरत है कि पूरी दुनिया के लिए, ग्लोबल साउथ के लिए और हर परिस्थिति से निपटने के लिए G20 तैयार है। G20 को एकमत होकर जरूरी फैसले लेने की जरूरत है जिसके साथ हम आगे का भविष्य निर्धारित कर सकें, पूरी दुनिया साथ आगे बढ़ सके। कैसे लगी आपको ये रिपोर्ट कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी रक्षा और विदेश मामलों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bharat tak. जय हिंद।